बिहार के दर्भंगा जिला के बिरोल थाना की पुलीस को बड़ी सफलता हाथ लगी है जिसमें इसी थाना चेतर अंतरगत एक गाउं के बिभिन जगों से चोरी किये गए कुल 12 बाइक को बरामत किया गया है जिसमें चार व्यक्ति की गिरफतारी भी किये गई है जबकि दो व यक्ति भागने में सफल रहा है दरसर इसका खुलासा करते हुए बिरोल SDPO मनेश चंदर चोधरी ने रभिवार को प्रेस कॉन्फरेंस के माध्यम से जानकारी दी है उन्होंने जानकारी देते हुए बताया कि वर्ये पुलीस अधिक्षक के निरिदेश पर 23 दिसंबर की र इरफान, गौरब कुमार, मुहम्मद जमाल, मुहम्मद मजरुद्दीन को गिरफतार किया गया है वहीं मुहम्मद अफजल और छोटू साफी भागने में सफल रहा है बिरोल SDPO मनेश चंदर चोधरी ने आगे विज़नकारी देते हुए बताया कि छापे मारी के दोरान ब पी को गिरफतार किया गया यहाँ गिरोह द्रभंगा के अलवा समस्तिपूर, सहरसा, मदवनी जिला में बायक चोड़ी कर अलग-अलग जगा बेचने का भी काम करता है वहीं चापी मारी टीम में सामिल थाना स्चो सत्त परकाज़ा, PSI अंकीत कुमार, PSI अखलेश कुमार, पुलीस अंचल निरक्षक हरेंदर सह की अलवा पुलीस बल को इसमें सामिल थे। बवीन जो होँँपे ठापी मेली गये, भी रावलब मुडल पहें, इसमें से रहो होग दर्भंगा जिला के बिरोल थाना की पुलीस को बड़ी सफलता हाथ लगी है जिसमें इसी थाना चैतर अंतरगत एक गाउं के बिभीन जगों से चोड़ी किये गए कुल 12 बायक को पुलीस ने बरामत किया है जिसमें चार व्यक्ती की गिरफतारी की गई है जबकि दो व्यक्ती भागने में सफल रहा है इसका खुलासा करते हैं वे बिरोल स्ट्पो मनेश चंदर चोधरी ने रविवार को प्रेस कॉन्फरेंस के माध्यम से जानकारी दी है